Okay, so welcome to the part two of is matter around us pure. और इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं metalloids का पार्ट। हमने अभी तक metals एंड non-metals बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया, अब हमारे पास है metalloids. अब देखो 118 elements थे, उसमें से दो क्लासिफिकेशन करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। कोई भी एलिमेंट पूरा पूरा मेटल था, कोई एलिमेंट पूरा पूरा नॉन मेटल था, बट कुछ ऐसे स्पेशल elements थे जो metals की भी properties शो करते थे, non-metals की भी properties शो करते थे। तो अरे भाई इनको क्या नाम दे? सो इनको हमारे साइंटिस्ट ने नेम किया metalloids, जो शो करते हैं properties metals की भी और non-metals की भी। तो ये मिक्स थे, ये कंफ्यूज रहते थे कि हमें कौन सी साइड जाना है, हमें मेटल की साइड जाना है या हमें नॉन मेटल की साइड जाना है। तो ये कंफ्यूज रहते थे और तभी इनको हम सेमी metals भी बोलते हैं। अब इसके बेस्ट एग्जाम्पल्स क्या है? इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बोरॉन और जर्मेनियम। तो बोरॉन और जर्मेनियम इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जो थे हमारे metalloids. ठीक है, सो अब हमारा elements का पार्ट हो गया कंप्लीट। अब हम बात कर रहे हैं compounds की। So a compound is a substance और composed of two और मोर elements. तो इसमें क्या है, compound ऐसा सब्सटेंस है जिसमें एक से ज्यादा टू और मोर elements हैं जो केमिकली कंबाइन होते हैं एक दूसरे से एक फिक्स्ड प्रपोर्शन में, मतलब एक फिक्स्ड रेशियो में एक दूसरे से कंबाइन होते हैं और इनको हम बोलते हैं compounds. अब जैसे वाटर है, वाटर एक compound है जो बना होता है हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से। अब वाटर को हम लिखते कैसे हैं, एच टू ओ। तो इसमें हाइड्रोजन के हमारे पास दो यूनिट्स हैं और ऑक्सीजन का हमारे पास एक यूनिट है। मतलब हर जगह पे अगर हम पानी देखें तो हम हर जगह पे इसको एच टू ओ ही बोलेंगे, कहीं पे भी हम इसको देखें तो ये एच थ्री ओ नहीं होगा, एच फोर ओ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसका जो रेशियो है वो यूनिवर्सली फिक्स्ड है। तो अब अगर हम अमोनियम क्लोराइड देखें तो ये भी तीन चीजों से बना है जो है नाइट्रोजन, फोर हाइड्रोजन एंड वन क्लोरीन। तो इसमें भी ये जो प्रपोर्शन है, ये जो रेशियो है वो यूनिवर्सली फिक्स्ड है, ऐसा नहीं है कि ये चेंज हो रहा है। सो, अब हमारे पास है difference between mixtures and compounds. अब मिक्सचर्स कंसिस्ट करते हैं टू और मोर elements के जो साथ में कंबाइंड नहीं है, वो केमिकली कंबाइंड नहीं है। बट compounds क्या होता है, compounds consist of two और more elements chemically combined in a fixed proportion in mass. हमने जस्ट अभी देखा compounds का कि वो कैसे एक फिक्स्ड रेशियो में आ, वो कंबाइंड होते हैं। अब मिक्सचर्स को हम सेपरेट कर सकते हैं उनकी फिजिकल प्रोसेसिंग से, उनको फिजिकली हम सेपरेट कर सकते हैं, बट compounds को अगर हमें सेपरेट करना है तो उसको हमें केमिकल प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी, या तो हमें हीट देनी पड़ेगी, या तो हमें उसको डिस्प्लेस करवाना पड़ेगा। सो, इनका सेपरेशन थोड़ा केमिकल बेस्ड होता है। अब mixtures show properties of its constituents, कि जो भी चीज़ें मिक्सचर में एडेड है ना उसकी ओवरऑल प्रॉपर्टी भी उनके कम, उनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स की होगी। जैसे एग्जांपल लेते हैं हम शुगर solution का, तो शुगर solution की ओवरऑल प्रॉपर्टी क्या होगी, मीठा है तो शुगर मीठी होती है तभी पूरा solution मीठा है, हमें पानी भी फील हो रहा है, तो पूरी जो properties हैं पूरे शुगर solution की वो डिपेंडेंट है शुगर पे एंड वाटर पे। तो यहाँ पे properties उनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स पर होती है जो चीज़ कंबाइन करके मिक्सचर बना रही है। वहीं पे compounds की जो properties हैं वो उनके कॉन्स्टिट्यूएंट से प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है। जैसे अगर हम सोडियम को लें और क्लोरीन को लें तो ये अलग-अलग में डिफरेंट properties शो करेंगे, बट अगर इनको हम कंबाइन कर दें तो ये कॉमन सॉल्ट मतलब हमारा नमक बन जाएगा, तभी इसकी प्रॉपर्टी इसमें अलग होती है। अब composition मिक्सचर की वेरीड होगी क्योंकि हम जितना मिक्स करेंगे उतनी वैसी हमें प्रॉपर्टी डिफरेंट मिलेगी, बट compound की जो composition है वो एकदम फिक्स्ड रहती है। हमने अभी ही देखा कि H2O है तो इसका प्रपोर्शन क्या है, एकदम फिक्स है। सो मिक्सचर्स की बात आती है अब कि मिक्सचर्स को हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर्स या हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स। तो होमोजीनियस मिक्सचर्स पढ़ने से पहले हमें मिक्सचर्स का समझना है कि एग्जैक्टली मिक्सचर्स क्या होते हैं। और a mixture is a substance which consists of two or more elements और compounds that are not chemically combined together. तो ये बस मिक्स होते हैं, ये डिसॉल्व होते हैं, बट इनमें केमिकल रिएक्शन नहीं होता और इनको हम सेपरेट भी कर सकते हैं बाय फिजिकल मींस। तो वहीं पे जैसे हमने देखा कि एयर है वो मिक्सचर है किसका, oxygen, nitrogen, argon, carbon dioxide. तो ये सारी चारों पांचों गैसेस ने मिक्स होके एयर बनाई है। अब ये सब आपस में केमिकली बॉन्डेड नहीं है, ये सिर्फ एक दूसरे में मिल, मिली हुई है, एक दूसरे में मिक्स्ड है, बट इनके बीच में कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हुई है हवा बनाने के लिए। तो अब अगर हम देखें मिक्सचर्स के टाइप में, सो मिक्सचर्स थे दो टाइप के, एक थे होमोजीनियस मिक्सचर्स, दूसरे थे हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स। तो होमो मतलब होता है सेम, होमोजीनियस मिक्सचर्स जो थोड़े बहुत सेम टाइप के होते हैं। So a mixture is said to be homogeneous if all the components of the mixtures, मतलब क्या कि उस मिक्सचर में हमने जो चीज़ें ऐड करी वो सब यूनिफॉर्मली मिक्स्ड हैं और कोई बाउंड्रीज नहीं है सेपरेशन की बिटवीन them, मतलब वो कंप्लीटली मिक्स हो गई, एकदम डिसॉल्व हो गई, एकदम मिक्स हो गई और उनको हमें देख के लग ही नहीं रहा कि ये कुछ मिक्स्ड है, वो नेचुरली लग रहा है। अब इसका एग्जाम्पल है शुगर एंड वाटर। स्टार्टिंग में शक्कर मिक्स नहीं होगी, टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, बट वो शक्कर जब पूरी तरह से घुल जाएगी, या अगर, अगर हम एग्जाम्पल लें सॉल्ट का, तो सॉल्ट जब पूरी डिफ्यूज हो जाएगी पानी में तो वो पूरा पानी हमें ऐसा लगेगा कि वो एक ही टाइप का पानी है, और ये होते हैं होमोजीनियस मिक्सचर जो कंप्लीटली डिसॉल्व हो गए, कुछ बाउंड्री नहीं रही। आइस इन वाटर भी हो सकता है कंप्लीट मिक्सचर का। सो अ मिक्सचर अब है heterogeneous mixture. So a mixture is said to be heterogeneous if all the components of the mixture are not uniformly mixed. अगर कुछ कंपोनेंट्स हैं उसके वो सही से मिक्स नहीं हो पाए हैं, विथ टाइम भी सही से मिक्स नहीं हो पाए हैं और उनमें विजिबल बाउंड्रीज हैं, सेपरेशन दिख रहा है कि यहाँ तक पानी है, नीचे रेसिड्यू रह गया है, उनको हम हेट्रोजीनियस मिक्सचर बोलेंगे, जो डिफरेंट रह जाए, जो डिफरेंट टाइप के रह जाए। अब एग्जाम्पल है सैंड इन वाटर। तो अगर एक ग्लास में हमने रेत डाली तो वो रेत मिक्स थोड़ी होगी पानी में, थोड़ी ब्रेक डाउन ज़रूर हो जाएगी बट पूरी डिजोल्व नहीं होगी, जो इसको एक बनाएगा heterogeneous mixture. So now the question is कि what is a solution? Solution क्या होता है? So a solution is a homogeneous mixture. Solution तभी होगा जब वो चीज क्या है, कंप्लीटली, कंप्लीटली मिक्स्ड है, उसमें कोई बाउंड्रीज नहीं है। तो एक होमोजीनियस मिक्सचर में कंप्लीटली बाउंड्रीज खत्म हो जाती है, पूरी डिसॉल्व हो जाती है, और जब ये टू और मोर सब्सटेंसेस मिक्स होके एक होमोजीनियस मिक्सचर बनाएंगे तो यहाँ पे इसको हम एक solution बोलेंगे। जैसे हो गया हमारा लेमनेड, मतलब नींबू पानी या फ्रेश लाइम सोडा भी इसका एग्जाम्पल है, और शुगर solution भी इसका एग्जाम्पल है। जब ये विथ टाइम कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाता है तो वो एक solution बन जाता है जिसमें सिर्फ वाटर होता है। अब components of a solution, solution के भी दो कंपोनेंट्स हैं, solution बन गया। अब solution है एक सॉल्वेंट और एक है सॉल्यूट, मतलब solution के भी दो कंपोनेंट्स हैं, दो चीजें हैं, एक है सॉल्वेंट और एक है सॉल्यूट। तो सॉल्वेंट क्या होता है कि the the component of the solution that dissolves the other component it in it is called the solvent. जो अपने अंदर, जो अपने घर में अपने अंदर किसी चीज को डिसॉल्व करता है। अब यूजुअली ना ये लार्ज अमाउंट में होते हैं जो पूरे solution को डाइल्यूट बनाते हैं। जैसे अगर हम बात करें सॉल्ट solution की, तो हमने क्या किया, हमने पानी में नमक ऐड किया है ना, हमने पानी में नमक ऐड किया तो वो नमक पूरा मिक्स हो जाएगा थोड़े टाइम में, जो solution बनाएगा। अब पानी ने, पानी लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट था, और हमने पानी के अंदर मिक्स करवाया नमक को, है ना, नमक अलग से ऐड हुआ था, पानी के अंदर हमने मिक्स करवाया नमक को, तो इधर पानी हो गया मेरा सॉल्वेंट जो अपने अंदर दूसरी चीज को मिक्स कर लेता है और लास्ट में उसी का स्टेट बचता है। मतलब अगर लिक्विड था तो लिक्विड बचेगा। अब सॉल्यूट क्या होता है, जो चीज़ हम डिसॉल्व करवाते हैं जिससे हमें क्या मिलेगा, वो पूरा solution मिलेगा। जैसे पानी था उसमें हमें नमक ऐड किया और उससे हमें फाइनल solution मिला, तो यहाँ पे the component of the solution that we dissolve in the other component is known as solute. तो हमने क्या किया, हमने इसको ऐड किया, हमने इसको ऐड किया और ये यूजुअली लेसर क्वांटिटी में होता है। ये क्या होता है, यूजुअली लेसर क्वांटिटी में होता है। तो solutions की अब properties क्या होंगी कि solution हमेशा होमोजीनियस मिक्सचर्स होते हैं, कभी भी हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स solutions नहीं होंगे। अब इनके जो पार्टिकल्स हैं ना वो बहुत छोटे होते हैं जो हमें नेकेड आइज से भी दिखते नहीं है। मतलब नेकेड आइज क्या होती है कि ऐसी आइज जिसमें माइक्रोस्कोप या कुछ भी हमने ऐड नहीं किया, नॉर्मल हमारी जो आइज अभी हैं उससे हमें दिखते भी नहीं है। And they do not scatter और scatter a beam of light passing through the solution. तो अगर हमने फ्लैश लाइट पास करी तो वो ऐसे स्प्रेड नहीं होगी, वो सीधा सीधा पास हो जाएगी, वो स्प्रेड नहीं होगी, वो सिर्फ सीधा सीधा पास हो जाएगी। तो ये properties थी किसकी, solutions की। अब the solute particle can not be separated from the mixture by the process of filtration. ये अच्छा पॉइंट है। फिल्ट्रेशन क्या है, फिल्ट्रेशन यूज होता है बेसिकली हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स में। फिल्ट्रेशन मतलब क्या करना, उसको फिल्टर करना। अब तुम लोग को डाउट होगा कि आरओ कैसे चल रहा है। सो आरओ में जो टेक्नोलॉजी यूज है वो उसकी इम्प्योरिटीज को पुल आउट करती है। यहाँ पे क्या है, अगर हमने मिक्स कर दिया नमक को और पानी को, है ना, तो हम क्या इसको फिर सेपरेट कर पाएंगे बाय फिल्ट्रेशन? अगर मैं एक छन्नी में लेके इसको डाल दूं तो क्या वो नमक अलग हो जाएगा? नहीं, क्योंकि वो पूरा उसमें डिफ्यूज हो जाता है, वो पूरा उसमें डिसॉल्व हो जाता है। और दूसरा पॉइंट ये हमारे पास कि the solution is stable and solute particles do not settle down और लेफ्ट अनडिस्टर्ब। तो वो पूरे डिसॉल्व हो जाते हैं उसमें और वो बिल्कुल भी रिमेनिंग नहीं बचते, मतलब कोई भी इन सीटू कुछ भी रेसिड्यू या कुछ भी लेफ्ट ओवर चीज़ नहीं बचती है। सो, अब हमारे पास है types of solutions जो हम लोग कवर करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। उसके लिए इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करना एंड कमेंट भी करना कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है। कोई स्पेशल चैप्टर की अगर रिकमेंडेशन हो तो वो भी बिल्कुल से बताना और मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी रहूँगी आपकी हेल्प करने में। So stay tuned and happy learning.